हे व्हाट्सअप गाइस कैसे हो सारे सारे? आई होप सभी बढ़िया होंगे। तो thank you so much for the once again जो कि तुम लोगों ने मेरी प्रीवियस वीडियो में सपोर्ट दिखाया और प्यार किया है बहुत ज़्यादा। और इस वीडियो में मैंने वादा किया था कि मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा about the top teams for the base. तो जैसे कि तुम लोग जानते हो कि इस गेम में बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, तो हर एक टीम को कवर करना it's really difficult for me, क्योंकि ये वीडियो का लेंथ बहुत लंबा हो जाएगा और तुम लोग बोर भी हो सकते हो। तो मैंने ये जो top ten टीम्स पिक करी है, ये प्रीवियस बेसिस को ध्यान में रखते हुए किया है। फ्यूचर का पता नहीं, अगर फ्यूचर में कुछ चेंज होता है तो मैं डेफिनेटली नई वीडियो भी बनाऊंगा जो कि अपडेटेड रहेगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं कुछ बातें क्लियर करना चाहता हूँ। इनमें से कुछ टीम कॉम्स मेरे पास है नहीं, तो मैं हर टीम कॉम की परफॉर्मेंस नहीं दिखा सकता और कुछ कैरेक्टर्स बिल्ड नहीं है, बिकॉज मैं एक एफ टू प्लेयर हूँ जो कि तीन साल से खेल रहा हूँ without any spend money. But जो टीम कॉम्स मैं सजेस्ट करने वाला हूँ, ये टीम कॉम्स बहुत टाइम से बहुत लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने काम आसान कर रहे हैं विदाउट एनी ट्राई हार्ड। तो अगर तुम्हारे पास कोई कैरेक्टर नहीं है तो तुम फ्यूचर में पुल कर सकते हो और अपने काम आसान कर सकते हो और अपनी टीम बना सकते हो। और अगर तुम्हारे पास कोई अच्छी टीम है जिससे तुम बेस्ट क्लियर कर रहे हो बहुत टाइम से और वो काम कर रही है, तो तुम वो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो ताकि बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। तो बिना किसी देरी के let's jump into it and talk about the top ten teams for the best. तो सबसे पहले बात करते हैं उस टीम कॉम की जो कि सबसे ज़्यादा इजी टू यूज़ है और इजी टू बिल्ड है और बहुत लोग इसे बहुत टाइम से इस्तेमाल कर रहे हैं जब से डेंड्रो रिलीज हुआ है। ये टीम सबसे ज़्यादा best है और मैक्सिमम लोग इसे डिफरेंट यूनिट के साथ भी इस्तेमाल करते हैं। और इस टीम का नाम है हाइपर ब्लूम टीम। मैं इसमें पर्सनली इस्तेमाल करता हूँ आयतो या फिर येलन या फिर शिंचू। अगर आपके पास चाइल्ड है तो आप चाइल्ड भी इस्तेमाल कर सकते हो, मैंने वो भी इस्तेमाल करके देखा है, वो भी अमेजिंग काम करता है। इस टीम में अच्छी परफॉर्मेंस के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप दो हाइड्रो कैरेक्टर रखें। एंड इसमें कुकी काफी ज्यादा अच्छी हीलिंग देती है और इसी के साथ साथ डेंड्रो कोर्स को ट्रिगर करती है। कुछ लोग इस टीम में रेडन भी रन करते हैं ईएम पे, अगर आप चाहो तो आप रन कर सकते हो, मगर कुकी हीलिंग करती है इसलिए उसके पास एक प्लस पॉइंट है। प्लस कुकी का जो स्किल है वो एनिमी की शील्ड पे भी ट्रिगर करता है, जिस वजह से काम और आसान होते हैं। बात करते हैं स्ट्रॉन्ग डेंड्रो एप्लीकेशन प्रोवाइड करने की, तो वो है नहीदा। नहीदा सबसे best यूनिट है, अगर आपके पास ये है तो आप इस टीम में रन कर सकते हो। अब बात करते हैं 2nd team कॉम की, जो कि बहुत टाइम से हिट है और ब्रोकन है और मेटा बन चुकी है एंड बहुत लोग इसे इस्तेमाल कर रहे हैं, और उसका नाम है नेशनल। लोगों ने इसको डिफरेंट नेम्स भी दिए हैं। कुछ लोग चाइल्ड के साथ इस्तेमाल करते हैं तो उसे बोलते हैं इंटरनेशनल, कुछ लोग सुक्रोज नेशनल बोलते हैं, कुछ लोग रेडन रैशनल बोलते हैं। तो ये बहुत सारी टीम्स है जो कि आप रन कर सकते हो। इस टीम में जो मेजर कैरेक्टर्स होते हैं वो होते हैं बैनेट और Xiangling, and one hydro unit you can use Xingqiu और येलन फॉर द परफॉर्मेंस। इस टीम में हमेशा एक स्लॉट फ्लेक्सिबल होता है। अगर आपको एनिमो कैरेक्टर चाहिए तो आप एनिमो रन कर सकते हो, रेडन रन करना है तो ये रैशनल बन गई, आप आया तो भी रन कर सकते हो और इसकी जगह आप चाइल्ड भी रन कर सकते हो। और क्रायो में यू कैन यूज काया या फिर रोजारिया। तो स्टार्टिंग स्टेज में मैंने भी ऐसी ही टीम्स रन करी और अपना बेस क्लियर किया। अब बात करते हैं तीसरी टीम की जो कि है ब्लूम। ये टीम भी बहुत ज्यादा ईजी है हाइपर ब्लूम की तरह इस्तेमाल करना और इसको भी बिल्ड करना बहुत ही ईजी है। इस टीम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है वो है नीलू। नीलू के बिना ये टीम अधूरी है क्योंकि नीलू का सेकंड पैसिव ब्लूम का डैमेज और इंप्रूव करता है। तो अगर आपके पास नीलू है तो आप ये टीम रन कर सकते हो। इस टीम में जरूरत पड़ेगी आपको डबल डेंड्रो डबल हाइड्रो की, क्योंकि सिर्फ हाइड्रो एप्लीकेशन नीलू का काफी नहीं होता इस टीम को रन करने के लिए। उसी के साथ साथ आपको ख्याल रखना है हीलिंग का, क्योंकि इसमें सेल्फ डैमेज भी बहुत होता है। तो आपको एक कैरेक्टर ऐसा चाहिए होगा जिसके पास शील्ड हो या फिर हील हो। ये टीम पूरी की पूरी चलती है सिर्फ और सिर्फ रोटेशन पे। आपकी रोटेशन बार बार चलती रहनी चाहिए ताकि आप इजीली ब्लूम सीड्स जनरेट करते रहो और वो एक्सप्लोड होते रहे। डेंड्रो कैरेक्टर और हाइड्रो कैरेक्टर्स दोनों ही जनरेट कर रहे होते हैं ब्लूम सीड्स मगर सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन होता है हाइड्रो कैरेक्टर्स का। तो इसलिए हाइड्रो कैरेक्टर्स ही ईएम पे बिल्ड होंगे। बट हम नीलू को ईएम पे बिल्ड नहीं कर सकते because of the second passive उसके लिए फ़र्स्ट प्रायोरिटी रहेगा, वो है एचपी और ईएम के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हो four piece Deepwood memories on your dendro character ताकि आपका डेंड्रो डैमेज और इंक्रीज हो। और जो फोर्थ करेक्टर होगा, वो आपका कोई भी डेंड्रो हीलर या शील्डर हो सकता है, या फिर हाइड्रो हीलर या शील्डर हो सकता है। तो बहुत लोग ये टीम रन कर रहे हैं और ये बहुत ही ज़्यादा ईजी टू बिल्ड है और उसी के साथ साथ इसमें डैमेज बहुत ज़्यादा मिलता है, इस वजह से वो ईजिली बेस क्लियर कर पाते हैं। अब बात करते हैं उस टीम की जो कि सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है और सबसे ज़्यादा डैमेज देती है और सबसे ज़्यादा फ़ेमस भी है, मगर ये टीम सिर्फ़ और सिर्फ़ सिचुएशनल है। हर एनिमीज के अगेंस्ट ये टीम काम नहीं करती क्योंकि हर एनिमीज नहीं होता है फ्रोजन तो इस टीम का नाम है फ्री स्कॉम जिसमें सबसे अच्छा परफॉर्म करती है कामिसातो आयका और गान्यू यही है दो ऐसे क्रायो कैरेक्टर जो कि इस टीम में काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं और काफ़ी ज़्यादा सॉलिड डैमेज देते हैं, जिस वजह से हमारे बेस क्लियर होते हैं बहुत ही फास्ट बट ये टीम जितनी ज़्यादा पावरफुल है, उतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव भी है। क्योंकि इसमें जितनी भी यूनिट्स होती हैं, वो सारी की सारी फाइव स्टार होती है और उन पर इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है हैवी इस टीम में हीलिंग रिक्वायरमेंट कम होती है क्योंकि एनिमीज फ्रोजन होता है और वो डैमेज नहीं दे पाता। प्लस इसमें क्रिट रेट बहुत ज़्यादा मिलता है, जिस वजह से आपको फोकस करना पड़ता है अटैक और क्रिट डैमेज पे। ईएम की ज़रूरत नहीं पड़ती इस टीम कॉम में, क्योंकि इस टीम में रिएक्शन नहीं हो रहा होता। इस टीम में डैमेज इंप्रूव करने के लिए आपको चाहिए होता है एक एनिमो करेक्टर जो हो वीवी सेट पे। और नोबलिस का set for the attack boost सबसे best यूनिट जो रहती है इस टीम कॉम के लिए, और वो रहती है कजुआ और शने। ये दोनों करेक्टर इस टीम कॉम को बहुत ज़्यादा देते हैं बूस्ट जिस वजह से बहुत ज़्यादा डैमेज आउटपुट देखने को मिलता है। बाकी डिपेंड ऑन द स्किल्स अगर इस टीम में आपको हीलर या शील्डर की ज़रूरत पड़ती है तो आप वो भी रन कर सकते हो। फोर स्टार में आपको वो ऑप्शन मिल जाएँगे। डायना और लैला। बट हाइड्रो एप्लीकेशन सबसे अच्छी जिसकी है और वो है कोकोमी। आप मोना भी रन कर सकते हो बट कोकोमी का हाइड्रो एप्लीकेशन ज़्यादा अच्छा है। बहुत लोग आज भी इसे इस्तेमाल करते हैं और अपने बेस क्लियर करते हैं तो आप भी ये इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं टीम नंबर फाइव की। तो जैसे कि तुम लोग जानते हो कि डेंड्रो आने के बाद एक और रिएक्शन है जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा मेटा में हो चुका है, और वो है एग्रीवेट एग्रीवेट डैमेज की वजह से कचिंग वापस से ट्रेंड में आ गई है और मीको भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो गई है। अगर आप चाहो तो आप साइनो भी और बीडो भी रन कर सकते हो और फिशल भी रन कर सकते हो एग्रीवेट टीम्स कॉम के लिए। बट मीको और कचिंग काफ़ी ज़्यादा ईजी टू यूज़ है, क्योंकि क्विक स्वैप टीम में बहुत ही ईजिली इस्तेमाल होते हैं। और फिशल इनकी बैटरी का काम और सब डीपीएस का काम भी बखूबी निभाती है। तो आप दो दो के पेयर में इनको इस्तेमाल कर सकते हो एग्रीवेट टीम कॉम्स में। सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल है वो है डेंड्रो कैरेक्टर्स का और कजुआ का, क्योंकि कजुआ ही आपके इलेक्ट्रो डैमेज डीलर को प्रोवाइड करेगा एलिमेंट डैमेज बोनस एंड उसी के साथ साथ अपोनेंट्स का डिक्रीज करेगा elemental res aggravate team comps में जो डेंड्रो कैरेक्टर्स होंगे, काफ़ी यूजफुल वो होंगे। You can use Nahida Baizhu Traveller Yaoyao and if you need dendro shield then you can use Kirara और इसी का एक अपोजिट रिएक्शन है जिसको हम कहते हैं स्प्रेड उसके लिए एलेतम या तिग्नारी या फिर नहीदा काफ़ी अच्छी यूनिट रहेगी, जिसमें आपको डैमेज मिलेगा एज कंपेयर टू एग्रीवेट थोड़ा ज़्यादा। स्प्रेड टीम कॉम्स में एलेतम की परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है because of the AOE damage deal Alhaitham easily dendro apply कर लेता है कंसिस्टेंट और उसी के साथ साथ काफ़ी अच्छा अमाउंट ऑफ़ डैमेज भी देता है। वो भी मल्टीपल एनिमीज को एक टाइम पे। बट अगर आपके पास एलेतम नहीं है तो आप तिग्नारी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर नहीदा इस्तेमाल कर सकते हैं। Tighnari is really good for the single target damage dealer और आप तिग्नारी को क्विक स्वैप में भी इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि इसका फ़ील्ड टाइम ज़्यादा है नहीं, जिस वजह से आप, इस वजह से आप इजीली रोटेशन कर सकते हो और इजीली एनर्जी के डिस्ट्रीब्यूशन टीम में होता रहता है। बात करते हैं नहीदा की तो Nahida is really good support for Tighnari and Alhaitham both और वो ईएम प्रोवाइड करती है on field active party member को, जिस वजह से वो काफी अच्छी यूनिट है। अगर आपके पास नहीदा नहीं है तो आप कोई भी अदर डेंड्रो कैरेक्टर्स यूज कर सकते हो लाइक याओ याओ या फिर बाइजू, वो आपको हीलिंग भी देंगे और उसी के साथ साथ डेंड्रो भी अप्लाई करेंगे। बाइजू का सेकंड पैसिव आपका डैमेज इंप्रूव करने में हेल्प करेगा। बात करते हैं स्प्रेड टीम्स में इलेक्ट्रो सपोर्ट्स के, तो मीको, कुकी, फिशल ज्यादा अच्छा रहेगा as compare to Raiden Shogun and Beidou. Beidou का एनर्जी इशू होता है एंड रेडन बाकी अदर टीम्स को में ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगी, उसे सपोर्ट की तरह इस्तेमाल करना फेयर नहीं होगा, बट अगर आप चाहो तो वो आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं उस टीम की जिसमें कोई रिएक्शन नहीं होता, फिर भी वो अमेजिंग है और उसमें मैसिव अमाउंट ऑफ डैमेज मिलता है, और वो है मोनोजियो। इस टीम को हमको कंप्लीट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर जो है वो है गुरो, और वो भी सी सिक्स, क्योंकि सी फोर में आपको हीलिंग प्रोवाइड करता है, जिस वजह से इस टीम में हीलर की जरूरत नहीं पड़ती, और सी सिक्स में पार्टी मेंबर्स को वो देता है एक्स्ट्रा बफ। तो एक्चुअल में ये टीम इतनी ज़्यादा पावरफुल बनी कैसे? इससे पहले इत्तो और गुरो एग्जिस्ट नहीं करते थे, उनके आने के बाद ये टीम कंप्लीट हो पाई है। इस टीम में अमेजिंग डैमेज और नॉन स्टॉप रोटेशन की वजह से ये टीम काफ़ी ज़्यादा अनबीटेबल हो गई है। बट ये टीम काफ़ी ज़्यादा सिचुएशनल है, क्योंकि ये उन्हीं के अगेंस्ट काम आती है जहाँ पे आपको शील्ड ब्रेक ना करना पड़े, क्योंकि शील्ड ब्रेक करने में अभी भी जियो काफ़ी ज़्यादा पीछे है एज कंपेयर टू बाकी एलिमेंट्स। तो इस टीम का सिर्फ एक ही डाउन साइड है, अगर आपके एनिमी के पास शील्ड है किसी एलिमेंट की तो जियो को उसको ब्रेक करने में थोड़ा समय लग सकता है। तो इस टीम को पावरफुल बनाने के लिए आपको इत्तो पे इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी थोड़ी ज्यादा, क्योंकि इत्तो पे वेपन ऑप्शन कम है। प्लस उसी के साथ साथ आपको गुरु के कॉन्स्टेलेशन चाहिए होंगे and Albedo is really good for the sub DPS damage and for the team energy. और इस टीम में जोंगली की भी जरूरत पड़ सकती है, क्योंकि जोंगली आपका डैमेज और इंप्रूव करेगा अपनी शील्ड से, और उसी के साथ अपनी अल्ट से एनिमी की रोटेशन और उनकी मूवमेंट रोकेगा और डैमेज देगा। इस टीम में अगर आपके पास कुछ कैरेक्टर्स नहीं है जैसे कि जोंगली या फिर गुरु, तो आप युनजिन या बेनेट भी रन कर सकते हो या मोना भी रन कर सकते हो प्रोटोटाइप एम्बर के साथ, ताकि वो आपको हीलिंग और बफ दे सके। But to be honest for the energy Albedo is really good and you can also use Gorou and Zhongli with Favonius, ताकि इत्तो की रोटेशन रुके ना और वो अपनी बर्स्ट यूज कर सके राइट ऑन टाइम। अब बात करते हैं उस टीम कॉम की जो कि काफी ज्यादा ब्रोकन हो चुकी है, बहुत लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, इसमें मैसिव अमाउंट ऑफ डैमेज मिल रहा है लोगों को। तो इस टीम का नाम है हुताओ वेप। जब से येलान आई है शिंचो के साथ उसका पेयर बन चुका है और उसका वो दोनों का पेयर बन चुका है हुताओ के साथ, और हुताओ वेप है अनबीटेबल अनस्टॉपेबल। तो हुताओ डबल हाइड्रो के साथ वेप टीम काफी ज्यादा ब्रोकन है, इसको इस्तेमाल करना काफी इजी है, बट स्टेमिना इश्यू होता है अगर आपके पास सी वन नहीं है हुताओ का। प्लस हुताओ के चार्ज अटैक में नो आईसीटी की वजह से ये बार बार कंसिस्टेंट वेप कर सकती है, दैट्स वाई आपको मैक्सिमम टाइम बड़े नंबर देखने को मिल सकते हैं वेप में। उसी के साथ साथ येलन का सेकंड पैसिव हुताओ की बहुत हेल्प करता है डैमेज इंप्रूव करने में, एंड ओवरऑल टीम डीपीएस बहुत बढ़िया होता है सिंगल टारगेट के अगेंस्ट। इस टीम में डबल हाइड्रो यूनिट होने की वजह से इसमें 25% एक्स्ट्रा एचपी मिलता है because of the hydro resonance, जो कि सबके लिए बढ़िया है, हुताओ के लिए, येलन के लिए और जोंगली के लिए। अगर आपके पास इस टीम में इस वक्त येलन नहीं है तो आप एल्बेडो भी रन कर सकते हो और मोना भी रन कर सकते हो। और अगर आपके पास हुताओ नहीं है, योइमिया है, तो आप योइमिया के साथ वेप रन कर सकते हो। और अगर आप योइमिया वेप कर रहे हो तो आप युनजिन को भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं उस टीम की जो कि बहुत फेमस है, बहुत लोग उसे इस्तेमाल कर चुके हैं और बहुत लोग अभी भी इस्तेमाल कर रहे हैं, और उस टीम का नाम है टेजर टीम।
अभी भी ये टीम काम करती है क्योंकि ये इसको इस्तेमाल करना बहुत ही ईजी है। इसमें डैमेज भी काफ़ी कंसिस्टेंट मिलता है और मल्टीपल एनिमीज के अगेंस्ट ये बहुत ही सॉलिड टीम है। इसमें हाई डैमेज देखने को मिलता है आफ्टर रिलीज येलान। सबसे पहले लोग इस टीम कॉम को कोकोमी के साथ या चाइल्ड के साथ इस्तेमाल करते थे और इस टीम कॉम में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेक्टर होता है बीडो और फिशचेल। इन दोनों का पेयर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और उसी के साथ अगर आप कोई एनिमो करेक्टर ऐड कर दो तो इसका डैमेज और इंप्रूव हो जाता है। एनिमो करेक्टर का मोस्टली इस्तेमाल आप तभी करोगे जब आपके पास मल्टीपल एनिमीज हो, अदरवाइज सिंगल टारगेट पे आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। आप डबल हाइड्रो डबल इलेक्ट्रो का पेयर रन कर सकते हो और ये टीम काफी अमेजिंग परफॉर्म करती है क्योंकि इसमें डैमेज मिलता है बहुत ही बढ़िया, जिस वजह से रिएक्शन काफी ज्यादा ईजी टू यूज है और मल्टीपल एनिमीज के अगेंस्ट काफी बढ़िया है। और अगर आपके पास टेजर टीम नहीं है तो इसी टीम में आप शेंगलिंग या बैनेट डाल सकते हो और सुक्रोज की जगह काजुआ और बारबरा की जगह कोकोमी या आयतो, तो ये आपकी बन जाएगी मिक्स रिएक्शन टीम। लोग इसे जानते हैं सूप टीम के नाम से। इसमें आपको देखने को मिलता है डैमेज, इलेक्ट्रो चार्ज और वेव का। अब बात करते हैं उस टीम कॉम की जो कि काफी ज्यादा रेयर है, बहुत ही कम सिचुएशन में इस्तेमाल होता है, बट इस्तेमाल हो रहा है कुछ महीनों से, कुछ बिस में इस्तेमाल हो रहा है। अभी हाल ही फिलहाल में कुछ टाइम पहले दो क्रायो हेरल्ड आए थे तो उसके अगेंस्ट भी ये टीम कॉम काम आई थी और इस टीम कॉम का नाम है बर्जन। इस टीम कॉम में हाइड्रो डेंड्रो प्लस पायरो की जरूरत पड़ती है और पायरो करेक्टर होता है ईएम पे बिल्ड, क्योंकि वही करेक्टर ट्रिगर कर रहा होता है डेंड्रो सीड्स को। तो राइट नाउ पायरो करेक्टर बहुत ही कम है for the burgeon, but you can use C six Thoma and Xiangling. Xiangling का एनर्जी इशू होता है इसलिए लोग उसे इग्नोर करते हैं, इसे इस्तेमाल नहीं करते, बट वो काफी इजीली और काफी बढ़िया डेंड्रो कोर्स को ट्रिगर कर सकती है। प्लस करते हैं डीलुक की बात, तो आप डीलुक को बिल्ड कर सकते हो, इसकी एनर्जी कॉस्ट भी फोर्टी की है, तो ये जल्दी से अपना अल्ट यूज करेगा और अपने नॉर्मल टैक्स पायरो में इन्फ्यूज कर लेगा और इजीली डेंड्रो कोर्स को ट्रिगर करेगा ताकि बर्जन डैमेज दे सके। मगर प्रॉब्लम यह है कि डीलुक बहुत ही स्लो है, बेनेट को लोग ईएम पे बिल्ड कर नहीं सकते वरना हीलिंग इशू देखने को मिलेंगे टीम कॉम के अंदर। तो अभी सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है और वो है थोमा सी सिक्स का। दिया भी लोग इस्तेमाल कर चुके हैं मगर दिया भी कंसिस्टेंट ट्रिगर नहीं करती डेंड्रो कोर्स को। बाकी बर्जन रिएक्शन के लिए कोई अच्छी यूनिट है नहीं, बट अगर आप चाहो तो यानफे या क्ली ट्राई कर सकते हो। मैं इस रिएक्शन का कोई फैन नहीं हूँ इसलिए मैं तो इस्तेमाल करता नहीं, बट बर्जन टीम को हम कभी कभार इस्तेमाल करना पड़ता है बेस में अगर कंडीशन हो तो। इस टीम में सेल्फ डैमेज भी होता है जस्ट लाइक ब्लूम, इसलिए आपको हीलर या फिर शील्ड करेक्टर इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ सकती है। तो ये टीम इस्तेमाल कर सकते हो आप मल्टीपल एनिमीज के अगेंस्ट, जहां पे आपको शील्ड ब्रेक करनी पड़ती है पायरो से, क्योंकि जो एओई डैमेज होता है बर्जन का वो काफी बड़ा होता है। तो ये थी top ten teams for the spiral abyss recently previous basis को ध्यान में रखते हुए। और भी टीम कॉम्स थी जो कि मुझे कवर करनी थी इस वीडियो में, बट मैं कर नहीं पाया बिकॉज इसका लेंथ ऑलरेडी बढ़ चुका है और वो टीम कॉम्स इतनी इस्तेमाल नहीं हो रही है राइट नाउ बेसिस के अंदर, तो इसलिए मैंने वो कवर नहीं करा। जो टीम्स मैं कवर नहीं कर पाया वो टीम्स के बारे में आप लोग मेंशन कर सकते हो कमेंट सेक्शन में ताकि बाकी लोगों की हेल्प हो सके। और जैसे कि तुम लोग जानते हो कि फाउंटेन आने वाला है, तो फाउंटेन में बहुत सारे न्यू प्लेयर्स भी आ सकते हैं, तो उनको daily routine as a F two player उन्हें क्या करना जरूरी है, तो ये उनको अभी भी क्लियर नहीं है, तो उसके ऊपर मैं वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो पे काम करने के लिए मुझे चाहिए थोड़ा सा मोटिवेशन, तो प्लीज अगर तुम चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब और लाइक कर देना। मैं इस वीडियो पे टारगेट रखता हूँ 300 कमेंट्स का और 300 लाइक्स का। अगर तुम लोग मेरी हेल्प करते हो जल्दी से इस गोल को अचीव करने में तो मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेके आऊंगा। तो आई होप ये वीडियो तुम्हारे लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेगी। मैं मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you and peace.